नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel job with PD में। दोस्तों, पिछली क्लास में हमने चैप्टर नंबर चार की एक्सरसाइज 4.3 का फर्स्ट और सेकंड क्वेश्चन पिछली क्लास में हमने कर लिया है। आज इस क्लास में हम आगे के क्वेश्चन आंसर करेंगे। अगर आपने पहले वाली क्लास नहीं देखी तो क्लास का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप वहां से पहले वाली क्लास एक बार जरूर देख लेना। आज की क्लास आपको जरूर पसंद आएगी, तो आप अभी से इसे लाइक और शेयर जरूर कर देना। अगर आप चैनल पे पहली बार पधारे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। तो चलिए शुरू करते हैं आज की अपनी क्लास। क्वेश्चन नंबर तीन है, निम्न समीकरणों के मूल हमें ज्ञात करने हैं और इसके अंदर हमें दो क्वेश्चन दिए गए हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है इसका x माइनस एक बट्टा एक्स बराबर तीन है, जहां पे कंडीशन दी गई है कि x का मान जीरो नहीं हो सकता, क्योंकि अगर x का मान जीरो रख देंगे ये भी जीरो हो जाएगा और एक के अंदर हम जीरो का भाग देंगे तो ये अनंत हो जाएगा, ठीक है। और इस प्रकार ये क्या हो जाएगा, तीन बराबर में नहीं आएगा, तो यानी कि x का मान जीरो नहीं हो सकता। हमें इसके मूल है वो निकालने। सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस क्वेश्चन को सोल्व करेंगे। सोल्व कैसे करेंगे, जैसे यहां से क्या आ रहा है, एलसीएम कितना आ रहा है, x आ रहा है। इसके अपॉन में हम क्या मान सकते हैं, एक मान सकते हैं। एक का भाग x में देंगे कितने बार जाएगा, x बार जाएगा, और x का गुणा ऊपर x से करेंगे तो क्या हो जाएगा, x स्क्वायर। फिर x का भाग x में कितनी बार जाएगा, एक बार जाएगा। एक का गुणा हम एक से करेंगे तो कितना आ गया, एक आ गया। ये बीच में माइनस चिन्ह है तो हमने माइनस लगा दिया, और बराबर में हमें क्या दिया गया है, तीन दिया गया है। ये x है, इसका गुणा इस साइड हो जाएगा वज्र गुणा, और इसके नीचे हम एक मान सकते हैं, इसका गुणा इस साइड हो जाएगा। तो एक का गुणा इससे होगा तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन x का गुणा तीन से होगा तो कितना आ जाएगा, तीन एक्स। तो यानी ये इसको लिख सकते हैं एक्स स्क्वायर माइनस एक बराबर तीन एक्स। सारा मान एक साइड ले आते हैं तो एक्स स्क्वायर ये माइनस तीन एक्स माइनस एक बराबर जीरो। ये क्या बन गई, अब आपकी एक द्विघात समीकरण बन गई। और द्विघात समीकरण के मूल यानी जो हल है वो हम तीन विधि से निकालते हैं, गुणनखंड विधि से भी निकालते हैं, ठीक है, और फिर हम पूर्ण वर्ग विधि द्वारा भी निकालते हैं, और श्रीधराचार्य सूत्र का प्रयोग करके भी हम इसके हल निकाल सकते हैं। अब वो आपकी इच्छा है कि आप कौन सी विधि से इसके हल निकालें, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, जो द्विघाती अपना सूत्र है ना, क्या है, x बराबर minus b plus minus root b square minus four a c और इसके अपॉन में क्या है, दो ए। हम ये अपना क्या होता है, द्विघाती सूत्र होता है, इससे हम क्या कर सकते हैं, मूल निकाल सकते हैं द्विघात समीकरण के। तो इससे हम क्या करेंगे, मूल निकालेंगे। ए और बी सी क्या होता है, ए तो होता है एक्स का गुणांक, एक्स स्क्वायर का गुणांक क्या है, ए, ये तो ए हो जाएगा। बी क्या होता है, एक्स का गुणांक कितना है, माइनस तीन, और सी क्या होता है, अचर पद जो कि कितना है, माइनस एक है। अब आपको कुछ नहीं करना, सिर्फ और सिर्फ इसके अंदर वैल्यू पुट करनी है। जहां पे भी बी है माइनस तीन रख दो, ए है एक रख दो, सी है माइनस एक रख दो। तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा, माइनस तो इसका तो माइनस एक है ही है, और बी का मान कितना है, माइनस तीन है, फिर प्लस माइनस प्लस माइनस रूट का हमने रूट लिख दिया, बी का स्क्वायर यानी रूट तीन का स्क्वायर माइनस रूट तीन का स्क्वायर, फिर माइनस का सिंबल माइनस, चार का चार लिख दिया, ए की जगह में एक लिखना है और सी की जगह में कितना लिखना है, माइनस एक लिखना है। अब हमें इसको नीचे दो ए है, दो ए, दो का तो दो रहेगा और ए का मान कितना है एक, हमने एक रख दिया। इस फॉर्मूले के अंदर हमने ए बी सी का मान रखा है। ए बी सी क्या होता है, ए तो होता है एक्स स्क्वायर का गुणांक जो कि क्या है ए है, बी होता है एक्स का गुणांक जो कि कितना है माइनस तीन है और सी कितना है एक है। अब इसको आगे सोल्व करेंगे तो आप आसानी से कर सकते हैं। कैसे कि x बराबर क्या हो जाएगा, माइनस का गुणा माइनस होगा तो प्लस हो जाएगा, तो यानी x बराबर ये क्या आ गया प्लस का तीन हो गया, फिर है प्लस माइनस। अब इस अंडर रूट को हम सोल्व करते हैं, ये पूरे के ऊपर अंडर रूट है, ठीक है ना। माइनस तीन की स्क्वायर कितनी होती है नौ, क्योंकि माइनस से गुणा होकर माइनस हो जाएगा प्लस से, और तीन का गुणा तीन से होकर नौ हो जाएगा, तो यानी माइनस से रूट जो तीन है इसकी स्क्वायर कितनी होगी नौ होगी। फिर माइनस का सिंबल, ठीक है, चार का गुणा एक से होगा तो चार हो जाएगा, ये माइनस इससे गुणा होगा तो क्या हो जाएगा माइनस हो जाएगा, और एक का गुणा चार से होगा तो एक हो जाएगा, तो यानी माइनस माइनस प्लस चार का गुणा इन सबसे होगा तो कितना आ जाएगा प्लस का चार आ जाएगा। और बट्टा में मैं कितना दिया गया दो गुणा एक, यानी इसको क्या लिख सकते हैं दो। आगे आपको और सोल्व कर लेना है, नौ और चार कितने हो गए तेरह, रूट तेरह का मान नहीं निकाल सकते तो यानी इसको ऐसा का ऐसा लिख देंगे, यानी कि x बराबर x बराबर तीन प्लस माइनस रूट तेरह बट्टा दो। अब हम क्या करते हैं, एक बार तो यहाँ पे प्लस की वैल्यू ले लेते हैं और एक बार क्या लेते हैं माइनस की वैल्यू लेते हैं। तो x बराबर एक तो मान क्या हो जाएगा तीन प्लस रूट तेरह बट्टा दो, और दूसरी वैल्यू क्या हो जाएगी x बराबर तीन माइनस, एक बार हमने प्लस ले लिया एक बार हमने माइनस ले लिया, क्योंकि ये द्विघात समीकरण है तो इसके दो हल आएंगे ना, ठीक है। तो एक तो क्या हो जाएगा तीन में से तेरह रूट जुड़ेगा भाग जाएगा दो का, और दूसरा मूल क्या हो जाएगा तीन में से रूट तेरह घटेगा और भाग जाएगा दो का। ये क्या हो गया इसका दूसरा मूल हो गया। सबसे पहले हमें एक समीकरण दी गई थी, हमने इसको सोल्व कर लिया तो एक द्विघात समीकरण बनी। द्विघात समीकरण के हमें मूल निकालने थे, मूल निकालने के लिए हमें गुणनखंड विधि है वो भी काम में ले सकते हैं, पूर्ण वर्ग विधि भी काम में ले सकते हैं। हमने क्या किया द्विघाती सूत्र काम में लिया ताकि अपना क्वेश्चन आसानी से हो जाए। ये जो द्विघाती सूत्र है आपको याद रखना होगा, इसके अंदर ये वैल्यू रखनी है और आगे इसको सोल्व करना है। ये अपना क्या आ गया फाइनल आंसर आ गया। ये इसका आपका क्वेश्चन नंबर एक हो गया। तीन का सेकंड क्वेश्चन है, एक बट्टा में दिया गया x प्लस चार माइनस एक बट्टा एक्स माइनस सात बराबर में में दिया गया है ग्यारह बट्टा तीस, जहां पे x का मान माइनस चार नहीं हो सकता और सात नहीं हो सकता, ठीक है। इस समीकरण के हमें मूल निकालने हैं। सबसे पहले इसको हम सोल्व करते हैं। सोल्व कैसे करेंगे, इनका एलसीएम ले लेंगे, तो इनका एलसीएम लेंगे तो कितना आएगा, इनका एलसीएम आ जाएगा X प्लस चार और x माइनस सात। आप बोलोगे सर ये ऐसा एलसीएम कैसे आया? जैसे कि आपको सोल्व करना हो एक बटा दो माइनस एक बटा तीन, तब इनका एलसीएम कितना आएगा? छह। कैसे आया? दो गुणा तीन, ठीक है। इसी प्रकार जो इनका एलसीएम आया दो गुणा तीन, तो यहाँ पे भी क्या आ जाएगा? X प्लस चार, यानी ये पद और ये पद, इन दोनों का हम गुणा कर देंगे, ये क्या हो जाएगा? अपना एलसीएम हो जाएगा। अब यहाँ पे ये पद है यानी इसमें भाग देंगे तो ये तो दोनों कट जाएंगे, क्या बचेगा? ये, इसका गुणा एक से करेंगे तो कितना आ जाएगा? X माइनस सात, फिर माइनस का सिंबल हमने माइनस लगा दिया, इसके नीचे ये पद तो है तो यानी ये तो कट जाएगा, क्या आएगा? ये आएगा x प्लस चार, x प्लस चार का गुणा एक से होगा तो क्या आ जाएगा? X प्लस चार आ जाएगा, ठीक है। कैसे? जैसे इनका एलसीएम कितना आया था? दो गुणा तीन आया था, तो यहाँ पे भी दो है और यहाँ पे भी दो है, तो यानी दो से दो कट जाएगा, कितना बचेगा? तीन, तीन का गुणा इससे होगा तो कितना आ गया? तीन आ गया। इसी प्रकार इसके नीचे तीन है और यहाँ पे भी तीन है, तो यानी यहाँ पे तीन से तीन कटेगा तो क्या बचेगा? दो, तो यानी माइनस का दो, तो आंसर कितना आ जाएगा? एक बट्टा छह। इसी प्रकार हमें इसको सॉल्व करना है। बराबर में हमें क्या दिया गया है? ग्यारह बट्टा तीस दिया गया। एलसीएम ये कैसे आया, ऊपर ये कैसे बचा, मैंने आपको बता दिया है। अगर फिर भी समझ में नहीं आया तो आप कमेंट करके जरूर पूछ लेना या वीडियो को वापस लेके एक बार और देख लेना। अब ऊपर वाले को सोल्व करेंगे तो ये तो क्या है, एक्स माइनस सात का ऐसा का ऐसा लिख देंगे, माइनस का गुणा एक्स से होगा तो माइनस का एक्स, माइनस का गुणा चार से होगा तो ये क्या हो जाएगा? प्लस और माइनस गुणा होकर माइनस बना लेंगे और चार का चार आ जाएगा। नीचे इसको सोल्व करते हैं, इसको सोल्व कैसे करेंगे? एक्स का गुणा पहले इन दोनों से होगा, फिर चार का गुणा इन दोनों से होगा, एक्स का गुणा एक्स से होगा तो क्या हो जाएगा? एक्स स्क्वायर हो गया। एक्स का गुणा माइनस सात से होगा तो माइनस सात एक्स हो गया। चार का गुणा एक्स से होगा तो ये प्लस का चार एक्स हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे भी प्लस है यहाँ पे भी प्लस है, तो प्लस का गुणा प्लस है तो प्लस हो जाएगा, ठीक है। तो क्या हो गया? चार एक्स हो गया। अब ये चार का गुणा सात से करेंगे तो कितना आ जाएगा? अट्ठाईस आ जाएगा। अब ये अट्ठाईस प्लस का होगा माइनस का होगा, तो यहाँ पे प्लस है यहाँ पे माइनस है, प्लस का गुणा माइनस होगा तो क्या आ जाएगा? माइनस, तो यानी अट्ठाईस किसका आएगा? माइनस का आएगा। चिन्ह का आपको स्पेशल ध्यान रखना है। और बराबर में दिया गया है ग्यारह बट्टा तीस। अब जो वैल्यू कट रही है उन्हें काट देंगे, जो जुड़ रहा है उन्हें जोड़ देंगे। जैसे ये प्लस का एक्स है ये माइनस का एक्स है, दोनों कट गया। ये माइनस का सात माइनस का चार कितना हो गया? माइनस का ग्यारह। नीचे सोल्व करते हैं, एक्स स्क्वायर का तो एक्स स्क्वायर रहेगा, ये माइनस का सात एक्स है ये प्लस का चार एक्स है, तो कितना बचेगा? माइनस का तीन एक्स ज्यादा है, ये बच गया, और ये क्या माइनस का अट्ठाईस है, बराबर में हमें क्या दिया गया है? ग्यारह बट्टा तीस दिया गया। अब हम क्या करेंगे, दोनों साइड वज्र गुणा कर देंगे। कैसे कि इसका गुणा इस साइड कर देंगे ग्यारह से, और तीस का गुणा किससे कर देंगे? माइनस ग्यारह से कर देंगे। लेकिन इससे पहले ये माइनस ग्यारह है और ये सीधा ग्यारह है, ग्यारह से ग्यारह कट जाएगा। कैसे? अगर मैं ग्यारह इसके अपॉन में ले आऊं तो ग्यारह के नीचे ग्यारह हो जाएगा, तो यानी दोनों मान क्या हो जाएंगे? कैंसिल आउट हो जाएंगे। तो यानी यहाँ पे क्या बचेगा? माइनस एक बचेगा और यहाँ पे सीधा एक बचेगा। माइनस एक का गुणा तीस से होगा तो ये तो क्या हो जाएगा? माइनस का तीस हो जाएगा।
और बराबर में क्या है, ये प्लस का एक है, इसका गुणा होगा तो यानी ये का ये मान आ जाएगा। तो ये मान क्या आपका एक्स स्क्वायर माइनस तीन एक्स माइनस अट्ठाईस। द्विघात समीकरण के अंदर क्या करते हैं, सारा मान एक साइड ले लेते हैं बराबर के, तो यानी साइड तो माइनस तीस से ये मान भी हम क्या करते हैं पूरा का पूरा मान इस साइड ले आते हैं। तो ये क्या बचेगा आपका माइनस का एक्स स्क्वायर हो गया इस साइड आती, ये माइनस का है तो इस साइड आती प्लस का हो गया, ये माइनस का है तो ये भी क्या हो गया प्लस का हो गया, और ये माइनस का तीस तो इस साइड पहले से है, बराबर में क्या हो गया जीरो हो गया। ये प्लस का अट्ठाईस है, ये माइनस का तीस है, कितना बचेगा माइनस का दो बचेगा। तो इसको सोल्व करेंगे तो ये माइनस एक्स स्क्वायर प्लस तीन एक्स और ये क्या बचेगा माइनस का दो बचेगा बराबर में जीरो। द्विघात समीकरण के अंदर ये एक्स स्क्वायर है माइनस का नहीं रखते हैं तो यानी पूरे को हम क्या कर देंगे माइनस से गुणा कर देंगे। पूरी ये जो समीकरण है इसको माइनस से गुणा करेंगे, माइनस का गुणा माइनस से तो प्लस हो गया तो यानी एक्स स्क्वायर, माइनस का गुणा प्लस है तो ये माइनस का तीन एक्स, माइनस का गुणा माइनस से होगा तो ये क्या हो जाएगा प्लस का दो और बराबर में आपका क्या है जीरो। अब जो हमें द्विघात समीकरण मिली है वो क्या मिल गई, वो मिली है एक्स स्क्वायर माइनस तीन एक्स प्लस दो, एक्स स्क्वायर माइनस तीन एक्स प्लस दो बराबर जीरो। ये अपनी द्विघात समीकरण है। अब इसे हमें हल करना है तो आप इसको हल कर सकते हैं। द्विघात समीकरण हल करने के लिए मूल निकालने के लिए तीन विधि है, गुणनखंड विधि से निकाल लो, जो आपकी द्विघाती सूत्र है उससे निकाल लो, या पूर्ण वर्ग विधि बनाकर निकाल लो। तो हम किसका उपयोग करेंगे यहाँ पे, हम गुणनखंड विधि का उपयोग कर लेते हैं। कैसे कि हमें क्या करना है, तीन के दो टुकड़े करने हैं तो क्या हो जाएगा, एक तो दो हो जाएगा और एक एक हो जाएगा। हमें माइनस तीन एक्स के दो ऐसे टुकड़े करने हैं जिन्हें जोड़ने घटाने पे तो माइनस तीन आए, गुणा करने पे क्या आए दो एक्स स्क्वायर आए। तो वो दो टुकड़े क्या हो जाएंगे, एक तो माइनस दो एक्स हो जाएगा और एक ये क्या हो जाएगा माइनस का एक हो जाएगा। इनको जोड़ेंगे तो माइनस तीन एक्स, गुणा करेंगे तो एक का गुणा दो से होगा तो दो, एक्स का गुणा एक्स से तो एक्स स्क्वायर, माइनस का गुणा माइनस से तो प्लस, यानी कि ये अपना मान फिट बैठ रहा है। एक तो माइनस दो होगा और एक है सीधा माइनस का एक्स होगा। तो यानी इसको लिख सकते हैं तीन एक्स को हमने क्या किया दो एक्स माइनस एक्स इस रूप में लिख लिया, बराबर में क्या है जीरो। गुणनखंड विधि के अंदर यही तो करते हैं, बीच वाले पद को तोड़ते हैं, बस दो पदों में तोड़ना है हमें, तो ये हमारे दो पद है। अब इनमें से जो भी कॉमन आ रहा है एक्स कॉमन है बाहर ले लेंगे, एक्स माइनस दो बचा, और यहाँ पे भी हमें क्या करना है माइनस एक बाहर ले लेंगे तो अंदर क्या बचेगा एक्स माइनस दो, बराबर में क्या हो गया आपका जीरो। अब इन दोनों में भी क्या है एक्स माइनस दो बाहर आ रहा है कॉमन है, अंदर क्या बचा इस साइड तो एक्स बचा है और ये क्या बचा है माइनस का एक, बराबर में जीरो। अब दोनों वैल्यू को माइनस के बराबर रखेंगे, ये जीरो के बराबर रखेंगे तो एक्स माइनस दो बराबर जीरो और एक बार इसको रखेंगे x माइनस एक बराबर जीरो। ये वैल्यू इस साइड जाते ही क्या हो जाएगी, प्लस की हो जाएगी, और इसी प्रकार ये माइनस एक इस साइड जाके प्लस का हो जाएगा। तो यानी कि जो हमें x की दो वैल्यू मिली है, जो हमें दो मूल मिले, वो क्या एक तो दो है और एक क्या है, एक है। ये आपका क्या हो जाएगा, फाइनल आंसर है हो जाएगा। हमें क्या करना था, जो ये समीकरण है ना, इसके हल निकालने थे। इस समीकरण को हमने सोल्व किया तो एक ये द्विघात समीकरण बनी। द्विघात समीकरण को हल करने के लिए हमारे पास तीन विधि होती है। हमने गुणनखंड विधि का अपने यहाँ पे यूज किया। आप चाहे तो द्विघाती सूत्र का उपयोग कर सकते हैं, मान यही आएगा। आप चाहे तो पूर्ण वर्ग विधि का भी यहाँ पे उपयोग कर सकते हैं, यही मान आएगा। लेकिन हमने क्या किया, यहाँ पे गुणनखंड विधि का उपयोग किया क्योंकि एकदम छोटे छोटे टुकड़े बन रहे थे, दो एक्स और एक्स, इसलिए अपना क्वेश्चन क्या हो गया, आसानी से हो गया। ठीक है, ये इसका सेकंड पार्ट हो गया। क्वेश्चन नंबर चार है, तीन वर्ष पूर्व रहमान की आयु वर्षों में का व्युत्क्रम है और पांच वर्ष पश्चात आयु के व्युत्क्रम, इन दोनों का योग है वो कितना है, एक बट्टा तीन है। तो हमें उसकी वर्तमान आयु यानी रहमान की वर्तमान आयु है वो निकालनी है कि कितनी है। जो भी क्वेश्चन के अंदर निकालना होता है उसे हम मान लेते हैं। हमें क्या निकालना है, रहमान की वर्तमान आयु निकालनी है। तो हमने क्या मान लिया, एक्स वर्ष है, क्योंकि हमें नहीं पता कितनी है तो हमने एक्स मान लिया। फिर क्वेश्चन के अंदर बोला गया कि तीन वर्ष पूर्व रहमान की आयु, तो तीन वर्ष पूर्व कितनी हो जाएगी, जो कि वर्तमान में जितनी भी है उसमें से तीन घटा देंगे। अगर वर्तमान में बीस होती तो हम बीस में से तीन घटा देते, अगर वर्तमान में दस होती तो हम दस में से तीन घटा देते। वर्तमान में कितनी है, एक्स है, तो तीन साल पहले कितने थी, इसमें से तीन घटा देंगे। पांच साल बाद में, पांच वर्ष पश्चात का बोला गया है तो पांच साल बाद में कितनी हो जाएगी, अब जितनी भी है उसमें हम पांच जोड़ देंगे। मान लीजिए कि अभी आपकी आयु है वो अठारह वर्ष है, तो मैं बोलूं कि पांच साल बाद में, तब आप बोलोगे सर सिंपल है, अठारह में पांच साल जोड़ देंगे तेईस आगा। उसी प्रकार इसकी एक्स है तो पांच साल बाद में क्या हो जाएगी, एक्स प्लस पांच हो जाएगी। फिर प्रश्नानुसार प्रश्न में हमें क्या बोला गया है कि तीन वर्ष पहले जो भी आयु है कितनी है, एक्स माइनस तीन है। इसका व्युत्क्रम, व्युत्क्रम का मीन्स क्या होता है, उल्टा। उल्टा यानी कि ये क्या हो जाएगा, नीचे आ जाएगा, एक ऊपर आ जाएगा, क्योंकि प्रत्येक संख्या के भाग में एक होता है, तो यानी इसके भाग में भी एक है। व्युत्क्रम करेंगे तो एक तो ऊपर आ जाएगा और ये मान क्या आ जाएगा, नीचे आ जाएगा। ये लीजिए इसका व्युत्क्रम हो गया। फिर हमें बोला गया कि जो पांच वर्ष पश्चात उसकी आयु होगी ना कितनी हो जाएगी, एक्स प्लस पांच। इसका भी व्युत्क्रम यानी उल्टा, इसके नीचे भी एक है तो यानी कि एक ऊपर आ जाएगा और ये मान नीचे आ जाएगा। फिर बोला गया कि इन दोनों का योग है ना, इन दोनों का योग ये लीजिए हमने जोड़ दिया, किसके बराबर है, एक बटा तीन के बराबर है। हमने बराबर में एक बटा तीन लिख दिया, हमने कुछ नहीं किया है। हमें बोला गया था कि रहमान की वर्तमान आयु निकालनी है, जो कि हमने एक्स मान लिया। फिर क्वेश्चन के अंदर दिया गया कि तीन साल पहले उसकी आयु, तो एक्स में से तीन घटा देंगे, पांच साल बाद में आयु तो एक्स में पांच जोड़ देंगे। फिर बोला गया कि इन दोनों का व्युत्क्रम यानी उल्टा, इसका योग कितना है, एक बटा तीन है, तो हमने एक बटा तीन के बराबर रख दिया। अब इसको हमें सिंपल सॉल्व करना है। सबसे पहले हमें क्या करना है, इन दोनों का एलसीएम लेना है। तो इन दोनों का एलसीएम कितना आ जाएगा, कुछ भी कॉमन नहीं है तो यानी कि दोनों के दोनों संख्या एलसीएम आ जाएगी आपकी यहाँ पे। ये लीजिए दोनों के दोनों संख्या एलसीएम आ गई। अब यहाँ पे भी x minus तीन है, यहाँ पे भी x minus तीन है, क्या नहीं है, x प्लस पाँच नहीं है, तो यानी कि इसका गुणा में एक से कर देंगे। x प्लस पाँच का गुणा एक से होगा तो ये x प्लस पाँच आ जाएगा, फिर प्लस का सिंबल हम प्लस लिख देंगे। यहाँ पे क्या x प्लस पाँच है, यहाँ पे भी x प्लस पाँच है, यहाँ पे क्या नहीं है, x माइनस तीन नहीं है, तो इसका गुणा इससे कर देंगे तो क्या हो जाएगा x माइनस तीन और बराबर में कितना है, एक बट्टा तीन है। इसको हम सोल्व करेंगे। ये एलसीएम इस प्रकार कैसे लिया मैंने आपको बताया था, एक बार और बता दूं। मान लीजिए कि हमें दिया जाए कि एक बट्टा दो और प्लस एक बट्टा तीन, इसको सोल्व करना है, तो इसको सोल्व कैसे करेंगे, सबसे पहले हम एलसीएम लेंगे। एलसीएम कितना आ जाएगा, दोनों का अच्छा आएगा, कैसे, दो गुणा तीन, ये तो आएगा, यानी कुछ भी कॉमन नहीं है तो यहाँ पे यानी दोनों संख्या एलसीएम हो जाएगी। उसी प्रकार यहाँ पे भी कुछ भी कॉमन नहीं था तो दोनों संख्या एलसीएम हो गई। हमें नहीं पता x का मान कितना आएगा, इसमें से तीन घटाना है फिर पांच जोड़ना है, वो हमें नहीं पता, तो दोनों संख्या अलग अलग है, तो यहाँ पे यही दोनों क्या आ जाएगा आपका एलसीएम आ जाएगा, दोनों गुणा हो जाएगी। इसी प्रकार यहाँ पे हुआ है। फिर ये दो यहाँ पे है, यहाँ पे क्या नहीं है, तीन नहीं है, तो हम तीन लिख देंगे, प्लस का सिंबल प्लस, यहाँ पे तीन है दो नहीं है तो ऊपर दो लिख देंगे, तो ये क्या आ जाएगा पांच बट्टा छह आ जाएगा। सेम फॉर्मेट हमने यहाँ पे किया है, ठीक है। इसको आगे सोल्व करेंगे तो ऊपर तो क्या है x प्लस पांच है और ये प्लस का गुणा है, ये x होगा तो x आ जाएगा और माइनस प्लस माइनस और तीन का तीन, ऊपर का मान यही रह जाएगा, ठीक है। अब इनको आगे हम और सोल्व कर लेंगे। सबसे पहले हम नीचे वाले को सोल्व करते हैं। तो सबसे पहले ये क्या है, x माइनस तीन है और x प्लस पाँच, इन दोनों का गुणा हो रहा है, तो कैसे करेंगे, सबसे पहले x का गुणा x से होगा तो क्या आ जाएगा एक्स स्क्वायर आ गया। फिर x का गुणा पांच से होगा तो कितना हो जाएगा प्लस का पांच एक्स हो गया। फिर माइनस तीन का गुणा x से होगा तो कितना हो जाएगा माइनस तीन एक्स हो जाएगा। फिर माइनस तीन का गुणा माइनस पांच होगा तो माइनस का पंद्रह हो जाएगा और बराबर में एक बटा तीन दिया गया। इस समीकरण को हम सोल्व कर लेते हैं तो यहाँ पे क्या है x और x जुड़ के क्या हो जाएगा दो एक्स हो जाएगा, ठीक है। पांच में से यह तीन घटेगा तो कितना बचेगा प्लस का दो बचेगा और नीचे एक्स स्क्वायर का एक्स स्क्वायर लिख देंगे। पांच एक्स में से तीन एक्स घटेगा तो कितना बचेगा दो एक्स बचेगा और माइनस पंद्रह ऐसा का ऐसा लिख देंगे, बराबर में क्या है एक बटा तीन है। अब एक बट्टा तीन का हम वज्र गुणा कर देते हैं। वज्र गुणा में इसका गुणा इससे होता है, इसका गुणा इससे होता है, तो तीन का गुणा दो एक्स होगा तो छह एक्स है, दो से होगा तो छह, एक का गुणा किसी संख्या से करते हैं वही संख्या वापस आ जाती है, तो यानी कि इसका गुणा इससे करेंगे तो यही संख्या वापस आ जाएगी। तो एक्स स्क्वायर प्लस दो एक्स माइनस पंद्रह। द्विघात समीकरण के अंदर सारा मान एक साइड ले आते हैं, तो छह एक्स प्लस छह तो पहले से यहाँ है, ये मान इस साइड आ गया तो क्या बचेगा एक्स स्क्वायर, ये प्लस का है तो यहाँ पे आते क्या हो जाएगा माइनस का दो एक्स हो जाएगा, और ये क्या है माइनस का है तो ये क्या हो गया प्लस का, बराबर में क्या बचा आपका जीरो। इसको सोल्व कर लेते हैं। सबसे पहले बड़ी घात तो ये लिख देते हैं, फिर छः एक्स में से दो एक्स घटेगा तो कितना बचेगा, प्लस का चार एक्स बचेगा। इन दोनों को जोड़ेंगे तो कितना आपका छः और पंद्रह कितना हो जाएगा इक्कीस, बराबर में क्या है जीरो। इस समीकरण को जो द्विघात समीकरण होती है ना, इसका हम क्या करते हैं, जो बड़ी घात है यानी एक्स स्क्वायर वाली घात है इसको माइनस में नहीं रखते हैं इसको, तो क्या करेंगे पूरी समीकरण को माइनस से गुणा कर देंगे। माइनस का गुणा माइनस होगा तो ये तो प्लस हो जाएगा, प्लस माइनस क्या होता है माइनस होता है, तो ये माइनस का चार एक्स हो गया। प्लस का माइनस का गुणा प्लस होगा तो ये भी माइनस का हो जाएगा, कितना हो जाएगा इक्कीस बराबर जीरो। अब ये जो हमारे पास द्विघात समीकरण आई है ना, इसका हमें मूल निकालने हैं, इसके हमें क्या करने हैं, हल करने हैं। तो कैसे करेंगे, तीन विधि है, कोई भी विधि आप यूज ले सकते हैं। तो हम क्या करते हैं, श्रीधराचार्य विधि को हम उपयोग में लेते हैं। श्रीधराचार्य विधि जिसे द्विघाती सूत्र बोलते हैं वो क्या है, x बराबर माइनस बी, ये है minus b plus minus root b square minus four a c और बट्टा में क्या होता है इसका दो ए। ठीक, यह श्रीधराचार्य या आपका द्विघाती सूत्र हो गया। अब हमें क्या करना है, ए बी सी का मान रखना है। तो ए क्या होता है, एक्स का गुणा एक्स स्क्वायर का गुणांक जो कि क्या है एक है। बी क्या होता है, एक्स का गुणांक माइनस चार हो गया। सी क्या होता है, चरपद जो कि क्या है आपका इक्कीस है। सभी की सभी वैल्यू हम रख देंगे। सबसे पहले माइनस का सिंबल माइनस, बी की वैल्यू रखेंगे माइनस चार, प्लस माइनस का सिंबल ऐसा का ऐसा लिख दिया। फिर बी की स्क्वायर यानी माइनस चार की स्क्वायर, माइनस का सिंबल माइनस चार को हम चार रखेंगे, ए की जगह ए की वैल्यू एक रख दी और सी की जगह सी की वैल्यू माइनस इक्कीस रख दी और इसके बट्टा में कितना दिया गया है दो गुणा ए है, ए का मान कितना है एक है, हमने एक रख दिया। अब इसको आगे सोल्व करेंगे तो मैं यहां से ये रफ कर रहा हूं ताकि क्वेश्चन हम यहां पे सोल्व कर लें। माइनस का गुणा माइनस से होगा तो क्या हो जाएगा प्लस का चार, तो यानी कि x बराबर ये क्या बचा प्लस का चार, फिर प्लस माइनस रूट को सोल्व करते हैं, चार का स्क्वायर है माइनस है तो ये कितना हो जाएगा प्लस का सोलह हो जाएगा। ठीक है, फिर ये माइनस और ये माइनस तो प्लस हो गया, चार का गुणा ये क्या हो गया प्लस हो गया, चार का गुणा इक्कीस से करते हैं तो ये कितना हो गया चौरासी, और नीचे अपना क्या हो जाएगा दो गुणा एक यानी दो हो गया। इसको सोल्व करेंगे तो x बराबर प्लस माइनस चार प्लस माइनस ये कितना हो गया सौ, दोनों को जोड़ देंगे बट्टा में क्या है दो है, तो ये क्या हो जाएगा प्लस चार प्लस माइनस रूट है सौ का मान कितना होता है दस होता है, बट्टा में दो है। अब x के मान के लिए हम क्या करते हैं, एक बार तो यहाँ पे प्लस का सिंबल लेते हैं, एक बार माइनस का। प्लस का लेंगे तो चार प्लस दस बट्टा दो यानी चौदह बट्टा दो बराबर कितना आ गया? सात। एक बार हम माइनस का लेते हैं तो x माइनस दस बट्टा दो, चार माइनस चार माइनस दस है तो कितना बचेगा? माइनस का छह बट्टा दो, यानी मान कितना आया? माइनस का तीन। अब x की वैल्यू दो आई है हमारे पास, एक तो सात आई है और एक माइनस तीन आई, तो आप बताइए कि कौन सी वैल्यू लेंगे? तब आप बोलोगे सर ये तो एकदम कॉमन सेंस वाली बात, हम ये सात लेंगे क्योंकि उम्र कभी भी माइनस में नहीं होती। X हमने क्या माना था? उम्र मानी थी रहमान की, तो उम्र कभी भी माइनस में नहीं होती, तो हम क्या लेंगे? सात लेंगे। तो यानी कि जो रहमान की वर्तमान आयु है वो कितनी है? सात वर्ष हो जाएगी। यही तो हमें निकालना था रहमान की वर्तमान आयु, तो कितनी आ गई? सात वर्ष आ गई। यह आपका इसका क्वेश्चन नंबर चार है वो सोल्व हो गया। नंबर पांच है, एक क्लास टेस्ट में शेफाली के गणित और अंग्रेजी में प्राप्त किए गए अंकों का योग तीस है, यानी कि गणित और अंग्रेजी में इसने तीस अंक है वो प्राप्त किए हैं। यदि उसको गणित में दो अंक ज्यादा मिलते और अंग्रेजी में तीन अंक कम मिलते तो इन दोनों अंकों का जो गुणनफल है ना, यानी कि जो अंग्रेजी और गणित में नंबर आए ना, अगर इन दोनों को गुणा करते तो वो कितना आता? दो सौ दस आता। तो हमें बताना है कि इसके जो दोनों विषय के अंदर कुल कितने अंक आए हैं। तो दोनों विषयों के अंदर अंक पूछे गए तो सबसे पहले हम दोनों विषयों के अंक मान लेंगे। सबसे पहले हम क्या करेंगे, माना शेफाली द्वारा जो गणित में प्राप्त किए गए अंक है वो कितने हैं? एक्स है। गणित की जगह आप यहाँ पे अंग्रेजी में भी एक्स मान सकते हैं, कोई बात नहीं है, दोनों एक ही बात होगी, ठीक है। फिर हमें बोला गया है कि दोनों में जो उसने अंक प्राप्त किए उन अंकों का योग कितना है? तीस है। अगर एक में एक्स किए तो दूसरे में क्या होगा? तीस में से एक्स घटा देंगे। मान लीजिए कि आपका कोई एग्जाम हुआ और आपने कुल पचास अंक प्राप्त किए दो सब्जेक्ट में, अगर एक में आपने बीस किए तो दूसरे में आपने कितने किए होंगे? पचास में से बीस घटा देंगे तो आपने तीस अंक प्राप्त किए। इसी प्रकार शेफाली ने अगर गणित में एक्स किए हैं तो तीस में से हम एक्स घटा देंगे तो दूसरे विषय में भी तो आ जाएगा, क्योंकि दोनों का योग कितना है? तीस है। दोनों विषयों में कुल मिलाकर उसने तीस अंक प्राप्त किए हैं तो अंग्रेजी में कितने हो जाएंगे? गणित वाले इसमें से घटा देंगे तो अंग्रेजी में कितना हो गया? तीस माइनस एक्स हो गया, ठीक है। यह बात आपको समझ में आ गई होगी। फिर हमें क्वेश्चन के अंदर बोला गया है कि अगर वह गणित में दो अंक ज्यादा प्राप्त करती, गणित में एक्स किए इससे दो ज्यादा यानी एक्स प्लस दो, और ये आपकी अंग्रेजी है, अंग्रेजी के अंदर तीन अंक कम प्राप्त करती, यानी कि इसमें से हम तीन घटा दे तो तीस एक्स में से तीन घटाएंगे तो ये कितना बचेगा? सत्ताईस माइनस एक्स बचेगा, ठीक है, क्योंकि तीस में से इसमें से तीन घटाएंगे तो तीस में से तीन घटेगा, कितना बचेगा? सत्ताईस माइनस एक्स बचेगा। फिर बोला गया कि इन दोनों का गुणनफल, यानी कि अगर इन दोनों को गुणा कर देना तो वो किसके बराबर होगा? दो सौ दस के बराबर होगा। मैं एक बार और बता देता हूं कि शेफाली का एक टेस्ट हुआ जिसमें उसने गणित और अंग्रेजी दोनों में तीस अंक प्राप्त किए। हमें यह निकालना है कि गणित में कितने प्राप्त किए, अंग्रेजी में कितने प्राप्त किए। तो हम सबसे पहले गणित के मान लिए उसने एक्स किए हैं, तो दूसरे सब्जेक्ट में इसमें से गणित वाले घटा दिए तो अंग्रेजी में हमें पता चल गया कितने किए, तीस माइनस एक्स किए।
फिर प्रश्न के अंदर हमें कंडीशन दी गई है कि अगर वह गणित में दो अंक ज्यादा प्राप्त करती, यानी कि इससे दो अंक, अभी एक्स आई है तो उससे दो ज्यादा आती है यानी एक्स प्लस दो, और अंग्रेजी में तीन अंक कम प्राप्त करती तो तीन कम प्राप्त करती अंग्रेजी में कितने प्राप्त किया, तीस माइनस एक्स प्राप्त किया, इससे भी तीन कम प्राप्त करती तो यानी इसमें से हम क्या कर देते हैं, तीन घटा देंगे तो ये कितना बचेगा, सत्ताईस माइनस एक्स बचेगा। ये लीजिए सत्ताईस माइनस एक्स। फिर क्वेश्चन में बोला गया कि इन दोनों का गुणनफल वो कितना है, दो सौ दस, यानी कि अगर इन दोनों को गुणा करेंगे तो कितना आएगा, दो सौ दस आएगा। तो भाई यहाँ से हमें क्या करना है, अब द्विघात समीकरण बनाकर उसको सॉल्व करना है। तो प्रश्नानुसार क्या बोला गया कि गणित में दो अंक ज्यादा प्राप्त करती तो यानी अगर एक्स प्लस दो मिलता उसे, और अंग्रेजी में तीन अंक कम प्राप्त करती तो तीन अंक कम प्राप्त करती यानी सत्ताईस माइनस एक्स हो जाता। इन दोनों का गुणनफल हमें कितना बोला गया, कितना है, दो सौ दस है। अब इसको सोल्व करेंगे, x का गुणा पहले इन दोनों से होगा, फिर दो का गुणा इन दोनों से होगा, जो मान कटेगा उसको काट देंगे, जो शेष बचेगा वही अपने क्या हो जाएगी, समीकरण आ जाएगी। तो x का गुणा सत्ताईस से होगा तो ये कितना हो गया, सत्ताईस एक्स। एक्स का गुणा माइनस एक्स से होगा तो ये एक्स स्क्वायर हो गया। फिर दो का गुणा सत्ताईस से होगा तो ये क्या हो गया, प्लस का चौपन हो गया, और दो का गुणा एक्स से होगा तो ये माइनस का दो एक्स हो जाएगा। अब यहाँ पे चिन्ह है वो कैसे आ रही है, यहाँ पे भी प्लस है, यहाँ पे भी प्लस है, तो ये भी प्लस हो गया, ठीक है। ये भी फिर इसका गुणा इन दोनों से किया, ये प्लस ये माइनस, तो फिर ये माइनस होगा, plus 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 minus minus, बराबर में हमें क्या दिया गया है, दो सौ दस दिया गया। अब सत्ताईस एक्स में से दो एक्स घटेगा तो ये कितना बचेगा, पच्चीस एक्स बचेगा, तो यानी कि एक्स स्क्वायर ये कितना हो जाएगा, पच्चीस एक्स। चौपन किसका है, प्लस का। द्विघात समीकरण के अंदर ये मान इस साइड ले आएंगे तो यानी दो सौ दस माइनस का हो गया, बराबर में क्या बचा यहाँ पे, जीरो। अब ये दो सौ दस में से आप चौपन घटा लीजिए, दो सौ दस में से चौपन घटेगा तो कितना बचेगा, छह, फिर बीस में से पांच गया पंद्रह, तो यानी कितना बचा, एक सौ छप्पन बचेगा। तो ये क्या होगा, माइनस एक्स स्क्वायर प्लस पच्चीस एक्स, और इससे इन दोनों को हमने सोल्व किया तो मान कितना आ गया, एक सौ छप्पन, वो भी किसका आएगा, माइनस का, बराबर में हमें क्या दिया गया है, जीरो दिया गया। द्विघात समीकरण के अंदर जो एक्स स्क्वायर वाला पद होता है वो माइनस का नहीं हो सकता, तो यानी पूरी समीकरण को माइनस से गुणा कर देंगे, माइनस से गुणा करेंगे, माइनस का गुणा माइनस है तो ये प्लस का एक्स स्क्वायर हो गया, माइनस का गुणा प्लस है तो ये माइनस पच्चीस एक्स हो गया, माइनस का गुणा माइनस है तो ये प्लस का एक सौ छप्पन हो गया, बराबर में क्या बचा, जीरो। अब जो भी अपने पास समीकरण आई है ये द्विघात समीकरण है, इसे हमें अभी सॉल्व करना है। सॉल्व करने के लिए तीन विधि है, आप जिस विधि का चाहें उसी विधि का आप यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। तो ये तेरह गुणा चौदह, ठीक है, एक सौ अब दोस्तों अगर इस 25 के हम टुकड़े करें ना तो कितने कर सकते हैं, 25 को हम दो टुकड़े क्या कर सकते हैं, एक तो 12 कर सकते हैं, एक 13 कर सकते हैं। और 12 13 का हम दोनों का गुणा करें तो ये कितना हो जाएगा, आप 6 5 और 1, यानी कि जो माइनस पच्चीस है ना इसके दो टुकड़े कैसे कर सकते हैं, इसको हम गुणनखंड विधि से सोल्व करें तो इसके हम दो टुकड़े कर देंगे, एक्स स्क्वायर माइनस बारह एक्स माइनस तेरह एक्स प्लस एक सौ छप्पन बराबर जीरो। ठीक, हमने क्या किया, पच्चीस एक्स के ऐसे दो टुकड़े किए जिन्हें जोड़ने या घटाने पे तो पच्चीस एक्स आई और गुणा करने पे क्या है एक सौ छप्पन आए। तो ऐसे दो टुकड़े हमारे पास बारह और तेरह है, इन दोनों को जोड़ेंगे तो पच्चीस आ जाएगा, वो भी माइनस का, और इन दोनों को गुणा करेंगे तो क्या आ जाएगा, प्लस का एक सौ छप्पन आ जाएगा। अब यहाँ से एक्स बारह आ रहा है तो एक्स ले लेंगे तो ये क्या बचा, एक्स माइनस बारह। यहाँ से हम क्या कर सकते हैं, माइनस तेरह को बाहर ले लेंगे तो अंदर क्या बचेगा, एक्स माइनस बारह बराबर में यहाँ पे क्या है जीरो। इन दोनों में से भी क्या कॉमन आ सकता है, एक्स माइनस बारह वो बारह आ जाएगा, एक्स माइनस बारह दोनों में से कॉमन आ गया तो यहाँ पे क्या बचा, एक्स बचा, और यहाँ पे क्या बचा है माइनस का तेरह, और बराबर में क्या है जीरो। अब एक बार ये वैल्यू जीरो के बराबर रख देंगे, एक बार ये वैल्यू जीरो, तो x माइनस बारह बराबर जीरो, दूसरा x माइनस तेरह बराबर जीरो, तो x की वैल्यू एक तो बारह आ जाएगी और एक x की वैल्यू तेरह आ जाएगी। अब यहाँ पे अपने पास दो कंडीशन होगी, हो सकता है गणित में उसने बारह अंक प्राप्त किए हो, हो सकता है गणित में उसने तेरह अंक प्राप्त किए हो। अगर गणित में बारह अंक प्राप्त किए हैं, अगर गणित में उसने बारह अंक प्राप्त किए हैं तो अंग्रेजी में कितने करेगी, तीस में से बारह घटा देंगे तो यानी कितने करेगी, अठारह करेगी। अगर वो गणित में तेरह अंक प्राप्त करती, गणित में अगर वो तेरह अंक प्राप्त करती तो अंग्रेजी में कितने हो जाते, तीस में से हम तेरह को घटा देंगे तो कितना बचता, सत्रह। तो ये यहाँ पे इसकी दो कंडीशन है वो बन रही है। ठीक है, कौन सी बनी, ये आपकी कंडीशन बन गई। अगर वो x बराबर x हमने क्या माना था, गणित में प्राप्त किए गए अंक माना था, अगर हो सकता है वो गणित में बारह अंक प्राप्त कर ले, x का मान बारह है तो अंग्रेजी में तीस में से बारह घटा अठारह। हो सकता है वो इसमें तेरह अंक प्राप्त कर ले तो ये x बराबर तो तेरह हो गया, तो अंग्रेजी में क्या हो जाएगा, x माइनस तीस माइनस एक्स, तो यानी क्या हो जाएगा सत्रह। ये अपना क्या हो जाएगा यहाँ पे फाइनल आंसर हो जाएगा। ये आपका इसका क्वेश्चन नंबर पांच है वो कंप्लीट हो गया है। क्वेश्चन नंबर छह है, एक आयताकार खेत का विकीर्ण उसकी छोटी भुजा से तीस मीटर अधिक है। यदि बड़ी भुजा छोटी भुजा से भी तीस मीटर अधिक हो तो खेत की हमें भुजा निकालनी है। ठीक है, तो सबसे पहले यहाँ पे आयताकार खेत की बात की जा रही है, तो आयताकार खेत यानी कि आमने सामने की भुजा आयत में क्या होती है, बराबर होती है, यानी ये भुजा और ये भुजा बराबर होगी और ये भुजा और ये भुजा बराबर होगी। ठीक है, तो यहाँ पे जो बात की जा रही है वो छोटी भुजा से संबंधित की जा रही है। विकीर्ण है वो भी छोटी भुजा से साठ मीटर ज्यादा है, बड़ी भुजा है वो भी छोटी भुजा से तीस मीटर ज्यादा है। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, छोटी भुजा मान लेंगे।
माना आयताकार खेत की छोटी भुजा क्या है, एक्स मीटर, क्योंकि इससे संबंधित सारी बात की जा रही है। अब विकीर्ण हमें क्या बोला गया है, इससे 60 अधिक यानी एक्स में हम 60 जोड़ देंगे, और बड़ी भुजा इससे 30 अधिक यानी एक्स में 30 जोड़ देंगे। अब आयताकार खेत है, मान लीजिए हमने ये छोटी भुजा ये वाले, तो विकीर्ण क्या होता है, ये विकीर्ण होता है, ठीक है। तो ये कितना है, एक्स प्लस साठ है। बड़ी भुजा ये छोटी है तो ये मान लेंगे बड़ी है, जो कि कितनी हो जाएगी, एक्स प्लस तीस हो जाएगी। अब आप जानते हैं कि जो आयताकार यानी आयत होता है उसका प्रत्येक कोण 90 डिग्री का होता है, यानी ये भी 90 डिग्री है, ये भी 90 डिग्री और ये भी 90 डिग्री और ये भी 90 डिग्री, चारों का योग कितना होता है, 360 होता है। प्रत्येक कोण आयत के अंदर 90 डिग्री का होता है। तो अब आप यहां से ध्यान दे से देखेंगे तो ये क्या बन रहा है, एक समकोण त्रिभुज बन रहा है। समकोण त्रिभुज यानी ऐसा त्रिभुज जिसमें कोण 90 डिग्री का होगा, तो ये क्या है, 90 डिग्री का है, तो इसके सामने वाली भुजा क्या हो गई, कर्ण हो गई। ये एक आधार हो जाएगा और एक क्या हो जाएगा, लंब या इसकी लंबाई हो जाएगी, ठीक है। तो ये क्या बन रहा है, पाइथागोरस यहाँ पे प्रमेय लागू हो जाएगी। क्यों लागू हो जाएगी, क्योंकि आयताकार जो खेत है यानी कि इसका प्रत्येक कोण 90 डिग्री का होगा, ये 90 डिग्री का कोण है, ये एक त्रिभुज बन रहा है जो कि क्या होगा, समकोण त्रिभुज होगा। समकोण त्रिभुज के अंदर जो सामने वाली भुजा होती है वो कर्ण होती है, एक आधार होती है और एक क्या होता है, लंब होता है। इसको आप आधार मान लीजिए, ये लंब हो जाएगा, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे पाइथागोरस प्रमेय लगा देंगे। पाइथागोरस प्रमेय से, पाइथागोरस प्रमेय से। तो पाइथागोरस प्रमेय क्या होती है, ये होती है कर्ण का स्क्वायर। अगर आप कर्ण का स्क्वायर करें तो ये बराबर होगा किसके, आधार के स्क्वायर के, और किसके बराबर होगा, लंब के स्क्वायर के, ठीक है। पाइथागोरस प्रमेय हम क्यों लगा रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे एक समकोण त्रिभुज बन रहा है, ये देख लीजिए यहाँ पे इस प्रकार बन रहा है, ये इस प्रकार बन रहा है, ठीक है। ये कोण 90 डिग्री का है, ये एक्स प्लस तीस है, ये एक्स है और ये क्या हो जाएगी, एक्स प्लस साठ आपको दी गई। तो ये कर्ण है, ये एक आधार हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा, लंब हो जाएगा। अब हम कर्ण की जगह कर्ण का मान रख देंगे। कर्ण क्या है, एक्स प्लस साठ है। एक्स प्लस साठ की आपको क्या करनी है, स्क्वायर करनी है, एक्स प्लस साठ की स्क्वायर। फिर क्या है, आधार, आधार हम क्या मान लेंगे, एक्स प्लस तीस, इसकी स्क्वायर। यहाँ पे आप एक्स भी मान सकते हैं, दोनों मान प्लस में कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। फिर लंब यानी जो कि हम क्या मान लेते हैं, एक्स, ये क्या हो जाएगी, एक्स की स्क्वायर हो जाएगी। इसको सोल्व करेंगे तो यहाँ पे फॉर्मूला लगेगा एक्स प्लस वाई की होल स्क्वायर वाला, एक्स प्लस वाई बोल दीजिए या ए प्लस बी बोल दीजिए। तो ये क्या होता है, ये होता है x square plus y square plus दो एक्स वाई। तो इसी प्रकार यहाँ पे एक्स की स्क्वायर यानी एक्स की स्क्वायर, वाई की जगह साठ है तो साठ की स्क्वायर कितना हो जाएगा, छत्तीस सौ।
छः की छत्तीस होती है, जीरो का दो जीरो हो जाएगा स्क्वायर के अंदर। फिर दो एक्स वाई, दो एक्स की जगह एक्स है और वाई की जगह क्या है, साठ हो जाएगा। बराबर का सिंबल हम बराबर लगा देंगे। अब इसको सोल्व करेंगे, ये क्या हो जाएगा, एक्स की जगह ये वाई की जगह, तो यानी एक्स की स्क्वायर फिर वाई की स्क्वायर यानी तीस की स्क्वायर कितनी हो जाएगी, नौ सौ हो जाएगी। फिर एक्स दो गुणा दो गुणा एक्स वाई, तो यानी दो एक्स वाई की जगह साठ है तो कितना हो जाएगा, साठ एक्स हो जाएगा। फिर ये क्या हो जाएगा, प्लस का एक्स स्क्वायर, क्योंकि एक्स स्क्वायर करेंगे तो मान क्या आ जाएगा, एक्स स्क्वायर आ जाएगा। अब इनको सोल्व कर लेते हैं तो ये क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर प्लस छत्तीस सौ, इसको सोल्व करेंगे दो का गुणा साठ से होगा तो प्लस का एक सौ बीस एक्स हो गया, बराबर में ये एक्स स्क्वायर ये एक्स स्क्वायर कितना हो गया, दो एक्स स्क्वायर हो गया, ये कितना हो गया, प्लस का नौ सौ हो गया और ये साठ एक्स हो गया। अब द्विघात समीकरण के अंदर हम क्या करते हैं, सारा मान एक साइड ले आते हैं। यहाँ पे अधिकतम घात दो है तो यानी द्विघात समीकरण बन सकती है, तो सभी का मान हम एक साइड ले आते हैं। तो यह एक्स स्क्वायर का एक्स स्क्वायर रहेगा। सबसे पहले ये पद लाएंगे तो ये साइड आते ही माइनस का हो जाएगा, फिर इसको तीन सौ साठ लिख देंगे, ये तीन हज़ार छह सौ यानी छत्तीस सौ है, इसमें से क्या घटा देंगे, नौ सौ घटा देंगे। फिर हम क्या लिखते हैं, एक सौ बीस एक्स लिख देते हैं, इसमें से हमें क्या घटाना है, साठ एक्स घटाना है। अब यहाँ पे बराबर में क्या हो गया, जीरो, क्योंकि सारा मान हमने एक साइड ले लिया है। ये एक्स स्क्वायर प्लस का ये माइनस का है तो क्या बचेगा, माइनस का एक्स स्क्वायर बचेगा। छत्तीस सौ में से नौ सौ घटेगा तो प्लस का कितना बचेगा, सत्ताईस सौ और बचेगा। ये प्लस का एक सौ बीस है, ये माइनस का साठ है तो कितना बचेगा, प्लस का साठ और बचेगा, बराबर में जीरो दिया गया। द्विघात समीकरण के अंदर हम क्या करते हैं, ये जो एक्स स्क्वायर वाला पद है ये माइनस का नहीं होना चाहिए, तो हम क्या करेंगे, पूरे समीकरण को माइनस से गुणा कर देंगे। तो ये क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर माइनस सत्ताईस सौ माइनस का साठ एक्स बराबर में जीरो। इसको थोड़ा और व्यवस्थित लिख देते हैं, कैसे कि ये एक्स वाला पद है ये पहले लिख देते हैं, सत्ताईस सौ बाद में लिख देते हैं। तो क्या हो जाएगा, साठ एक्स माइनस सत्ताईस सौ माइनस सत्ताईस सौ बराबर में हमें क्या दिया गया है, जीरो दिया गया है। ठीक है, यहाँ पे चिन्ह चेंज किया हमने, कुछ नहीं किया। जैसे ये एक्स माइनस का था ये प्लस का हो गया, ये जो क्या है प्लस है ये माइनस हो गया। ठीक है, ये दोनों प्लस के थे, दोनों क्या हो गए, माइनस के हो गए। अब ये आपकी क्या बन गई, द्विघात समीकरण बन गई। अब आपको इसको सोल्व करना है। सोल्व आप इसको तीन विधि से कर सकते हैं, लेकिन इसको हम क्या करेंगे, गुणनखंड विधि से सोल्व करेंगे, क्योंकि साठ के ऐसे दो टुकड़े करनी है जिसका गुणा करने पे तो कितना आना चाहिए, सत्ताईस सौ आना चाहिए, और जोड़ने या घटाने पे कितना आना चाहिए, साठ आना चाहिए। तो वो दो टुकड़े हम क्या कर सकती हैं, अगर आप एक नब्बे ले लें और एक आप तीस ले लें, दोनों को गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा, सत्ताईस सौ आ जाएगा, और नब्बे में से तीस घटाएंगे तो कितना आ जाएगा, साठ आ जाएगा। अगर हमें नब्बे माइनस का लें, तीस प्लस का लें तो कितना आएगा, माइनस का साठ आएगा। ठीक है, और गुणा करेंगे तो माइनस का सत्ताईस सौ आ जाएगा। तो इसको हम लिख देते हैं एक्स स्क्वायर साठ के दो टुकड़े में क्या ले रहे हैं, माइनस का नब्बे एक्स ले रहे हैं, प्लस का तीस एक्स ले रहे हैं और माइनस का कितना है सत्ताईस सौ बराबर में जीरो। अब यहाँ से एक्स कॉमन आ गया तो एक्स माइनस नब्बे, यहाँ से हम प्लस का तीस कॉमन ले लेंगे तो ये भी कितना हो जाएगा एक्स माइनस नब्बे बराबर में क्या है जीरो है। इन दोनों में भी एक्स माइनस नब्बे कॉमन है तो ये हमने बाहर ले लिया, यहाँ पे एक्स बचा और इस साइड क्या बचा प्लस का तीस बराबर में क्या है जीरो। एक बार इसको जीरो के बराबर रखेंगे, एक बार इसको जीरो के बराबर रखेंगे, तो एक बार जीरो के बराबर ये होगा तो यानी एक्स माइनस नब्बे बराबर जीरो, और एक बार एक बार ये होगा एक्स प्लस तीस बराबर जीरो। तो एक्स का मान कितना आ गया नब्बे और यहाँ से एक्स का मान कितना आ गया माइनस का तीस। अब इनमें से कौन सा मान हमें लेना है, नब्बे वाला लेना है कि माइनस तीस वाला लेना है, तो कौन सा मान लेंगे आप। हमने क्या माना था, ये एक छोटी भुजा मानी थी, भुजा यानी कि एक आयताकार जो खेत है इसकी भुजा माइनस में होगी क्या, तो आप बोलोगे सर ये माइनस में नहीं होगी, तो अपना आंसर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा नब्बे मीटर। तो यानी जो आयताकार खेत की जो छोटी भुजा है उसका मान कितना हो जाएगा नब्बे मीटर हो जाएगा। विकीर्ण यानी नब्बे में साठ जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा डेढ़ सौ हो जाएगा। और बड़ी भुजा कितनी हो जाएगी, नब्बे में एक सौ तीस, तीस जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा एक सौ बीस। हमें आयताकार खेत की भुजा ज्ञात करनी थी तो एक तो क्या होगी नब्बे होगी और बड़ी भुजा क्या होगी एक सौ बीस होगी। ये आपका क्वेश्चन नंबर छह हो गया। जो आगे वाले क्वेश्चन है वो नेक्स्ट क्लास में कर लेंगे। आज की क्लास लंबी होगी और मौसम भी खराब हो रखा है तो आज हम छह क्वेश्चन तक ही करते हैं। क्लास आपको कैसे लगी आप कमेंट करके जरूर बताना। अगर क्लास आपको पसंद आए तो आप इसे लाइक और शेयर जरूर कर देना। फिर मुलाकात होगी इसी प्रकार एक और बेहतरीन क्लास के साथ। तब तक आप हंसते रहना, मुस्कुराते रहना, देखते रहना जॉब विद पीडी। जय हिंद, जय भारत।